Welcome to lead generation. आज का हमारा टॉपिक है EmailMarketing. बेसिकली आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ free email marketing कैसे करना है, ठीक है। जो कि हर लोग पूछते हैं कि EmailMarketing करने के लिए पैसे पे करने की ज़रूरत होती है। अमेज़न वेब सर्वर हमने सुना है या बहुत सारे सर्वर के नाम एस एम टी पी वगैरह कुछ कुछ हमने सुना है आ, सुना है। वैसे बहुत सारे लोगों ने यूट्यूब पे या ब्लॉग पे बताया है कि EmailMarketing पेड होती है, लेकिन EmailMarketing फ्री भी होती है। कुछ कंडीशंस होते हैं उसके लिए, कुछ लिमिटेशंस होते हैं। नंबर ऑफ ईमेल्स इतने या पर डे या पर मंथ, कुछ लिमिट्स रहता है वहाँ पे फ्री में यूज़ करने के लिए। लेकिन वैसे प्लेटफॉर्म बहुत सारे हैं, तो फ्री में यूज़ करने के लिए आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप लिमिटेड आप ईमेल सेंड कर रहे हो ten thousand, twenty thousand, thirty thousand, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अराउंड फिफ्टी थाउजेंड तक आपको ईमेल सेंड करने हैं, आपको फ्री में बहुत सारे ऑप्शन है। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि एक प्लेटफॉर्म से यूज़ कर लो, आप तीन चार प्लेटफॉर्म से यूज़ कर लो। फ्री में तो बहुत सारे फैसिलिटीज़ अवेलेबल है आपको। तो कंप्लीट मैं आज आपको डिटेल में सिखाता हूँ। ऑलरेडी जिन्होंने ही EmailMarketing किया है उनको थोड़ा ईजी लगेगा, लेकिन लास्ट लास्ट में आपको कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको सीखने के लिए मिलेंगे। लेकिन मैं उनके लिए सिखा रहा हूँ ये वीडियो बेसिकली जिनको EmailMarketing कुछ भी पता नहीं है। EmailMarketing बेसिकली करने के लिए जरूर किसके लिए होता है वो पहले मैं अभी क्लियर कर देता हूँ, फर्स्ट थिंग, then थोड़ा सा आगे जाते हैं। EmailMarketing उनके लिए होती है जिनका ऑनलाइन प्रोडक्ट या सर्विस है, जिनका बिजनेस ऑनलाइन है, इनके लिए तो कंपलसरी है, ठीक है। जस्ट जिनका प्रोडक्ट ऑनलाइन या ऑफ सॉरी जिनका प्रोडक्ट या सर्विस ऑनलाइन है उनके लिए कंपलसरी EmailMarketing करने की जरूरत है। जैसे कि ऑनलाइन क्लासेस है मेरे, या मैं ब्लॉगर हूँ, या मैं कौन सा मेरा ऑनलाइन ब्रांड चल रहा है, या कुछ कंसल्टिंग सर्विसेज है मेरी ऑनलाइन। तो वैसे बहुत सारे बिजनेसेस या सर्विसेज है जो ऑनलाइन चलते हैं, तो उनके लिए कंपलसरी EmailMarketing करना। और जिनका ऑफलाइन बिजनेस है, जैसे कि आ, ऐसा हो गया कि मैं ट्रेनर हूँ लेकिन ऑफलाइन ट्रेनर हूँ। फॉर एग्जांपल मैं किसी के ऑफिस में जाकर ट्रेनिंग देता हूँ, या आ, कुछ स्टेशनरी शॉप है मेरा, या सलून है, जो भी कुछ है ऑफलाइन मेरा प्रोडक्ट या सर्विस या बिजनेस मेरा, तो उनको भी इम्पोर्टेंट है। लेकिन तभी इम्पोर्टेंट है आपका ऑडियंस जो है, आपका जो कस्टमर बेस है वो थोड़ा लिटरेट हो, मतलब वो ईमेल चेक करता हो। लिटरेट मतलब मैं ये बोलना चाहता हूँ कि वो ईमेल चेक करता हो, ठीक है। तो उसको ईमेल भेज के बेनिफिट है। अदरवाइज हम दो दो तीन तीन मंथ से ईमेल ही ओपन नहीं कर रहे, तो उसको ईमेल सेंड करके कुछ फ़ायदा ही नहीं है। तो ईमेल उसी पर्सन को भेजना है जो ऑनलाइन के रिलेटेड थोड़ा सा अवेयर है या वो थोड़ा यूज़ रहता है, वो एक्टिव रहता है ऑनलाइन पे, तो बेसिकली EmailMarketing उनके लिए है। वैसे तो टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में तो हर कोई अभी ऑनलाइन होता है, हर कोई ईमेल के रिलेटेड अननोन है, ऐसा तो कोई है नहीं। हर हर एक बंदा, हर एक इवन छोटे बच्चे भी ले लेंगे, उनको भी पता है अच्छी तरह से ईमेल मतलब ईमेल कैसे रीड करना है, ईमेल कैसे सेंड करना है, तो हर एक चीज़ पता होती है। तो मुझे ये बताना है पहले कि ऑनलाइन जिनका बिजनेस है उनको तो कंपलसरी है ही, और जिनका ऑफलाइन बिजनेस है, ऑफलाइन बिजनेस में भी आपको क्या करना है, वही लोग यूज़ करेंगे जिनका कस्टमर बेस या क्लाइंट बेस थोड़ा सा ईमेल यूज़ करता होगा। तो चलो डायरेक्टली स्टार्ट कर देते हैं। ईमेल के रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी है वो मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। S M T P server करके एक सर्वर रहता है, एक सर्वर रहता है, तो इस सर्वर के थ्रू हम ईमेल सेंड करते हैं, लेकिन हमें उसके बारे में पता होने की ज़रूरत नहीं। सिर्फ आपको S M T P server करके आ, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि एस एम टी पी करके एक सर्वर रहता है। मतलब आपको ईमेल मार्केटिंग सर्विस मार्केट में ढूंढनी है तो आप S M T P service करके भी ढूंढ सकते हो गूगल पे, आपको अच्छी तरह से सर्विस प्रोवाइडर मिल जाएंगे। बहुत सारे टाइम ऐसा हो जाता है कि हम सर्च कर देते हैं email email free email marketing server वगैरह, तो वो एक्चुअली बहुत सारा रिजल्ट आता नहीं या जेन्युइन रिजल्ट आता नहीं, लेकिन एक्चुअली जो आपको सर्च करना हो वो S M T P server करके सर्च करना होगा एक्चुअली, तो आपको ज़्यादा और एक्यूरेट रिजल्ट आ जाएगा। एस एम टी क्या होता है? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, जिसको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है आपको, सिर्फ एस एम टी पी नाम ध्यान में रख दो, वो भी ध्यान में नहीं रहा तो भी चलेगा। सिर्फ एक बार आपको समझ में आएगा एस एम टी पी कुछ तो रिलेटेड है, it's related to email marketing. तो S M T P server रहता है जो ईमेल सेंड करता है, ठीक है। तो बहुत सारे सर्वर्स है, मतलब अमेजोन का सर्वर है, ए डब्ल्यू एस उसे हम बोलते हैं अमेजोन वेब सर्वर, या गोडैडी का है, या Mailchimp है, बहुत सारे वैसे, ठीक है, लाखों है। हम सिर्फ इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया में थाउजेंड्स प्लस कंपनी होंगे जो ईमेल मार्केटिंग सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जो S M T P server service provide करते हैं हमें। तो बहुत सारे कंपनीज हैं, मैं उसमें रिकमेंड भी करूँगा कौन सा यूज़ करना चाहिए, कौन सा नहीं यूज़ करना चाहिए, क्यों वही क्यों यूज़ करना चाहिए, हर एक बात मैं क्लियर करूँगा, लेकिन ये थोड़ा ध्यान में रख दो। अभी मैं थोड़ा सा नेक्स्ट आगे जाता हूँ। आज हम देखने वाले फ्री प्लेटफॉर्म कौन से कौन से फ्री प्लेटफॉर्म में मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप इलास्टिक ईमेल करके यूज़ कर दो। इलास्टिक ईमेल डायरेक्टली गूगल पे सर्च कर दो, वेबसाइट आ जाएगी इलास्टिक ईमेल डॉट कॉम करके। Then Mailchimp करके एक वेबसाइट है, Mailchimp डॉट कॉम करके, Mailchimp डॉट कॉम वेबसाइट भी आप यूज़ कर सकते हो, जो कि वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन उसमें कुछ कंडीशन है, जैसे जैसे कि ईमेल सॉरी इलास्टिक ईमेल पे कंडीशन क्या है, two fifty emails per day हम सेंड कर सकते हैं, two fifty emails per day, जो कि हमारे लिए अच्छी, मतलब ठीक है, वो एक अकाउंट से टू फिफ्टी ईमेल्स मतलब अच्छी बात है। और Mailchimp में हम ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल सेंड कर सकते हैं पर मंथ, एक मंथ में ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल सेंड कर सकते हैं। लेकिन उसमें भी और एक कंडीशन है, वो भी मैं क्लियर कर देता हूँ। पहले हम देख लेते हैं कि इलास्टिक ईमेल से मेल कैसे सेंड करना है हमें, ठीक है। तो थोड़ा मैं जाता हूँ इलास्टिक ईमेल करके, यहाँ पे वेबसाइट है इलास्टिक ईमेल डॉट कॉम करके, ये उसका फ्रंट पेज है। यहाँ पे लॉगिन है, लॉगिन पे जाओ या ट्राई फॉर फ्री पे क्लिक कर दो, आपका अकाउंट वहाँ से क्रिएट कर दो, ठीक है। अकाउंट क्रिएट करते ही यहाँ पे साइन अप का भी ऑप्शन है, साइन अप करके अकाउंट क्रिएट कर दो और आईडी पासवर्ड डाल दो, लॉगिन कर दो। मैं अभी डायरेक्टली लॉगिन विद गूगल कर देता हूँ। एक ईमेल आईडी से मैंने लॉगिन कर कर दिया, ठीक है। ये लॉगिन हो गया। यहाँ पे कुछ स्टेप्स दिखाई दे रहे हैं मुझे। पहली स्टेप है अपलोड कॉन्टैक्ट्स, मतलब ईमेल अपलोड कर दो जिसको आपको ईमेल सेंड करना है। सेकंड वन है क्रिएट टेम्पलेट, मतलब क्या फॉर्मेट सेंड करना है बॉडी में, ईमेल के बॉडी में क्या आपको सेंड करना है उसका एक टेम्पलेट सेंड कर दो, I mean create कर दो। Then send campaign. तो इस ये तीन स्टेप्स है, तीन स्टेप में हमें कैंपेन सेंड करना है। ये वेरीफाई डोमेन और गेट एडवाइस इसकी हमें जरूरत है नहीं अभी, हम सिर्फ ये तीन स्टेप में करेंगे, upload contact, create template and send email. बस तीन ही स्टेप है, हम अच्छी तरह से देखेंगे। अभी ये पहले क्रिएट टेम्पलेट क्या होता है मैं पहले वो भी क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। टेम्पलेट सिस्टम क्या होती है, ईमेल टेम्पलेट सिस्टम, ठीक है। तो ईमेल्स हमें जो आते हैं ना, ईमेल्स अलग अलग टाइप के आते हैं। जैसे कि अभी मैं गूगल ईमेल पे मेरे जाता हूँ, एक ईमेल आईडी यहाँ पे मैंने ओपन कर दिया, ठीक है। अभी इलास्टिक ईमेल का यहाँ पे मुझे एक मेल आ गया। ये अभी एक यहाँ पे दूसरा एक मेल है, कौन सा, बायजूस I S करके। अभी ये मेल देख लो कैसे मेल है, देखो यहाँ पे क्लिक कर दिया बटन पे तो कौन से तो वेबसाइट पे जाएगा, इस पे क्लिक कर दिया कौन से तो वेबसाइट पे जाएगा। कंटेंट कंप्लीटली रिस्पॉन्सिव कंटेंट आ गया है, मतलब एक डिज़ाइन अच्छी तरह से आ गया। समझ में आ रहा है आपको? ये जो है ये ईमेल टेम्पलेट है, ये H T M L type का ईमेल है, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ H T M L type का ईमेल है ये। और दूसरा रहता है प्लेन ईमेल, जो हम प्लेन ईमेल सेंड करते हैं वो वाला ईमेल, ठीक है। जैसे कि अभी ये दो तीन मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फॉर एग्जांपल ईमेल है, तो ये इसमें कुछ रिस्पॉन्स आ गया। ये जो ईमेल है नॉर्मल ईमेल है, जो हम उसमें टेक्स्ट वगैरह लिखते हैं वो वाला ईमेल, ठीक है। तो दो टाइप्स के टेम्पलेट ईमेल में रहते हैं ईमेल टेम्पलेट्स, एक होता है H T M L email, दूसरा होता है प्लेन। तो H T M L email आपको डिज़ाइन करना पड़ता है, लेकिन ये बात आपको क्लियर करनी है कि आपको एच टी एम एल की नॉलेज होनी ज़रूरी नहीं है।
आपको टेक्निकल नॉलेज होने की ज़रूरत नहीं है, उसमें डायरेक्टली थीम रहती है, उसमें थीम सिर्फ एडिट करनी है, वो भी without any technical knowledge you can edit very well. ठीक है, तो H T M L theme या H T M L template कैसे डिज़ाइन करना है वो भी हम अभी देखेंगे। टेम्पलेट का सिस्टम समझ में आ गया तो थोड़ा स्टेप वाइज जाएंगे। अभी देखो, हम इलास्टिक ईमेल में थे, इलास्टिक ईमेल में हमने साइन अप करके लॉगिन किया था। यहाँ पे अपलोड कॉन्टैक्ट है, फर्स्ट स्टेप मैं करूँगा अपलोड कॉन्टैक्ट। अपलोड कॉन्टैक्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैनेज कॉन्टैक्ट्स पे जाओ, अपलोड कॉन्टैक्ट्स करके ऑप्शन आ जाएगा, अपलोड कॉन्टैक्ट्स में जाओ और यहाँ पे जितने भी आपकी ईमेल आईडी है ये पहले कंफर्म कर दो और जितने भी ईमेल आईडी यहाँ पे पेस्ट कर दो। ठीक है, अभी ईमेल आईडी कहाँ से आपको मिलती है वो भी मैं क्लियर कर देता हूँ। आप ब्लॉगर हो तो ब्लॉगिंग साइट पे आपको सब्सक्राइबर, ईमेल सब्सक्राइबर आ जाते हैं, उनकी ईमेल आईडी डाल दो। आपको कमेंट्स बॉक्स में, ब्लॉगिंग के कमेंट बॉक्स में बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए होते हैं, वहाँ पे उन्होंने ईमेल आईडी दिया होता है, वो सब ईमेल आईडी एक जगह कर लो, वो ईमेल आईडी यहाँ पे डाल दो। थर्ड चीज़ है, थर्ड वे है ईमेल कलेक्ट करने का। आप फेसबुक ग्रुप पे या व्हाट्सएप ग्रुप पे कुछ ऐसी एडवर्टाइजमेंट कर सकते हो कि आपको EmailMarketing का फ्री कोर्स चाहिए तो आप आपका ईमेल आईडी मुझे शेयर कर दो, तो मुझे मेरे पास बहुत सारे ईमेल आईडी आ जाएंगे। फिर मैं क्या करूँगा, हर एक जैसे मेरा वीडियो आ जाता है उनको मैं ईमेल सेंड करूँगा कि मेरा न्यू वीडियो आ गया, आप चेक कर लो। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ईमेल पहले आपको कलेक्ट करने होंगे, ईमेल कलेक्ट करने के बाद ही आप ईमेल सेंड कर सकते हो। लेकिन एक बार ईमेल आपके पास आ गया तो लॉन्ग टर्म के लिए वो आपके लिए बेनिफिशियल है। क्योंकि क्या होता है, हम एस एम एस मार्केटिंग करते हैं या टेली टेली मार्केटिंग करते हैं या टेक्स्ट मैसेज या व्हाट्सअप मार्केटिंग करते हैं, तो उसमें बेसिकली क्या होता है, जो अभी जो नंबर्स है, नंबर्स इंडिया में थ्री फोर मंथ में कोई भी चेंज कर रहा है number, maximum six month seven month, बहुत कम लोग होंगे जिनका नंबर टू थ्री ईयर से चल रहा है। ठीक है, तो जितने भी मार्केट में कुछ जियो का स्कीम आ गया, आइडिया की स्कीम आ गई, वोडाफोन की स्कीम आ गई, तो हर कोई सिम कार्ड चेंज कर रहा है, नया सिम कार्ड ले रहा है। तो उसमें प्रॉब्लम ये हो जाता है कि हम नंबर्स तो कलेक्ट कर लेते हैं बड़ी मेहनत से और मार्केटिंग करने जाते हैं तो नंबर वो दूसरी दूसरे कोई कॉल लगता है या दूसरे कोई एस एम एस जाता है, उसमें से हमें रिजल्ट नहीं आता, हमें रीज़न समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन उनका उसका रीज़न एक ही है मोबाइल नंबर का, कि mobile number three to four month में अपडेट हो जाते हैं, न्यू नंबर आ जाते हैं। तो ईमेल का एक बेनिफिट यह है कि ईमेल बेसिकली चेंज करते नहीं कोई, ईमेल न्यू क्रिएट करते हैं लेकिन ओल्ड ईमेल आईडी वैसे ही शुरू रहते हैं। तो ईमेल का ये सबसे ज़्यादा बेनिफिट है जो हमें उसका अच्छी तरह से यूज़ करके लेना चाहिए। तो आप बस डायरेक्टली जितने भी ईमेल आईडी है यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दो और ऐड कॉन्टैक्ट्स कर दो, वो ऐड हो जाएंगे। बस इतनी स्टेप है। मैं ये क्लोज कर देता हूँ, नहीं तो दो तीन करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे एक फाइल नया बनाता हूँ, यहाँ पे मैं न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, उसमें कुछ ईमेल आईडी मैं डाल देता हूँ, जैसे कि ईमेल आईडी डाल दिया amar at the rate Gmail dot com, then Abhi at the rate Gmail dot com, Then Amar Abhi at the rate Gmail dot com, ठीक है। ये तीन इंटरनेशनल ईमेल मैंने कॉपी कर दिया। अब ये ईमेल यहाँ पे मुझे पेस्ट कर देने हैं, ठीक है। आपके भी ईमेल वैसे ही कॉपी पेस्ट कर दो, मतलब मुझे ये बता रहा है, ये ऐसा नहीं कि ये हर टाइम नोटपैड में भी होनी चाहिए, आपके पास कहाँ पे भी ईमेल आईडी हो वो चलेगा, ठीक है। ये मैंने एक्चुअली कट पेस्ट किया था, कंट्रोल जेड मुझे करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो ईमेल आईडीज़ है वो ईमेल आईडी आपके पास टेक्स्ट डॉक मतलब टेक्स्ट फाइल है, डॉक फाइल है आपके पास, office document file, I mean Word file या पीडीएफ में मेल से या कहाँ पे भी एनी ऑफिस डॉक्यूमेंट फाइल में आपके पास मेल से वो कॉपी कर दो, यहाँ पे पेस्ट कर दो। मैं तो ईमेल आईडी नोटपैड में सेव करके रखता हूँ, सो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और ऐड कॉन्टैक्ट कर दो, ठीक है। ये पहली चीज़ हो गई। आ, मैं दिखाता हूँ यहाँ पे ग्रुप सिस्टम भी आ जाएगी। नेक्स्ट ऐड कॉन्टैक्ट्स, यहाँ पे आ गया कि थ्री कॉन्टैक्ट्स डिटेक्ट हो गए, तो हम सिर्फ सेव कर देना है, बाकी कुछ भी नहीं करना। यहाँ पे पूछ रहा है कि एग्जिस्टिंग लिस्ट में ऐड करना है या न्यू लिस्ट में। जैसे कि इसमें इलास्टिक ईमेल में ऑलरेडी एक लिस्ट मैंने पहले अपलोड की है, मतलब ईमेल कॉन्टैक्ट की लिस्ट अपलोड की है, और वो बोल रहे हैं अभी कि उसी में अपलोड कर दूं या न्यू लिस्ट बनानी है हमें। मुझे वो तो नहीं करना, मुझे न्यू लिस्ट बनानी है, ठीक है। अभी ये एग्जिस्टिंग लिस्ट और न्यू लिस्ट क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। क्या होता है, हमें ईमेल्स जो होते हैं वो ईमेल्स ईमेल आईडी सॉर्ट करके रखने पड़ते हैं, ठीक है। ईमेल सॉर्टिंग यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। तो ईमेल सॉर्टिंग क्यों इंपॉर्टेंट है? ईमेल सॉर्टिंग इसलिए इंपॉर्टेंट, जैसे कि फॉर एग्जांपल अमेजॉन या कोई भी, थोड़ा कीबोर्ड्स <laughs> स्लिप हो रहा है ज़्यादा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अमेज़ॉन है तो अमेज़ॉन एक ई कॉमर्स पोर्टल है, फ्लिपकार्ट है, शॉपक्लूज है, या कौन सा भी एक पर्टिकुलर क्लोथिंग स्टोर होगा, या जिनका भी एक ई कॉमर्स पोर्टल है, तो ई कॉमर्स पोर्टल वाले बेसिकली क्या करते हैं, ईमेल सॉर्ट करके रखते हैं। ईमेल सॉर्ट देखो कैसे करते हैं, जो टू थाउजेंड रुपीज़ का शॉपिंग कर रहा है उसका एक उनकी अलग लिस्ट रहेगी, जो फाइव थाउजेंड तक शॉपिंग कर रहा है उसकी लिस्ट अलग रहेगी, जो टेन थाउजेंड तक शॉपिंग कर रहा है उसकी लिस्ट अलग रहेगी, ठीक है। अभी मुझे ये बताना है कि ये अलग अलग क्यों करते हैं और उसका बेनिफिट कैसे होता है उनको। जिन्होंने लास्ट मंथ में टू थाउजेंड की शॉपिंग की है उनको मेल वो करते हैं कि आपने फाइव थाउजेंड की शॉपिंग कर दी तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट है। जिन्होंने फाइव थाउजेंड की शॉपिंग की है उनको मेल करते हैं कि आपने टेन थाउजेंड की शॉपिंग कर दी तो आपको ये ये बेनिफिट हो जाएगा। जिसने टेन थाउजेंड की शॉपिंग की उनको बोलते हैं कि आप इस मंथ में भी टेन थाउजेंड की शॉपिंग कर लो। मतलब जो भी कुछ उनकी ऑफर है वो ऑफर डालेंगे। मतलब उनको समझ में आता है कि टू थाउजेंड के पर्सन को डायरेक्टली वन लाख के ऑफर डाल के कुछ बेनिफिट है ही नहीं। टू थाउजेंड वालों को फाइव थाउजेंड तक क्या आप ऑफर डाल दो, वो आराम से ले सकता है। या टेन थाउजेंड वालों को टेन थाउजेंड के ऊपर की ऑर्डर, उल्टा भी हो सकता है ना, मतलब टेन थाउजेंड वाले पर्सन को आप टू थाउजेंड की ऑफर दिखा रहे हो, उसमें तो वो तो लेने के लिए टेन थाउजेंड की टेन थाउजेंड का प्रोडक्ट लेने के लिए वो तैयार है, और आप बोल रहे हो कि वन थाउजेंड का प्रोडक्ट ले लो या टू थाउजेंड का प्रोडक्ट ले लो। तो आपके पास ये सॉर्टेड होना चाहिए डेटा, ठीक है। एक्चुअली ये ईमेल सॉर्टिंग है ना, ये डेटा साइंस में पार्ट आ जाता है। डेटा साइंस एक सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है जो कि last three to four year में उसका ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है। डेटा साइंस क्या होता है कि डेटा पे आप काम कर लो, ठीक है। एक्स वाई जेड ग्रुप के नंबर अलग रख दो, ये ग्रुप के नंबर अलग रख दो, ईमेल आईडी उनके अलग रख दो, ठीक है। मतलब फॉर एग्जांपल मैं क्लासेस लेता हूँ तो मेरी फर्स्ट बैच होती है उनका एक ग्रुप मैं अलग लिख देता हूँ, फिफ्थ क्लास मैं सिक्स क्लास का अलग ईमेल आईडी लिख दूंगा, मैं सेवन्थ क्लास का अलग ईमेल आईडी। अभी मुझे फिफ्थ क्लास को बताना है कि आज आपका क्लास नहीं है तो सिर्फ फिफ्थ क्लास को ही मैं मेल करूँगा। मेरे पास सब ईमेल आईडी एक ही जगह होते तो मैं सबको मुझे मेल करना होता, ठीक है, तो वो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आपको ईमेल सॉर्ट करने का बेनिफिट अच्छी तरह से हो जाएगा मार्केटिंग के लिए, ठीक है। तो वो एक्चुअल डेटा साइंस में पार्ट आ जाता है। तो मुझे ये बताना था कि अभी आप न्यू लिस्ट कर दो और वो किस पर्पज़ के लिए यूज़ करने है उसका एक कुछ तो नाम लिख दो उस फाइल के लिए। जैसे कि अब मैं नाम लिख देता हूँ कि ये टू थाउजेंड तक शॉपिंग करने वाले लोग हैं, ठीक है, मतलब टू थाउजेंड शॉपिंग, मतलब ये मेरे अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने लिखा है, आप कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे लिखा है ट्रैकिंग कंसेंट। ट्रैकिंग कंसेंट में आपको दो ऑप्शंस होते हैं, अलाउ और डिक्लाइन, या अलाउ और डिनाई। उसमें आपको अलाउ कर देना है। ये क्या है वो मैं बता देता हूँ। आप बेसिकली जीमेल पे या याहू से या रेडिफ मेल से आप ईमेल सेंड करते हो तो आपको ये समझ में आता है कि आ, जिसको मेल आपने भेजा है उसने ओपन किया या नहीं। उसमें वो फैसिलिटी नहीं है जीमेल में, याहू में, रेडिफ मेल में। हालांकि वो फैसिलिटी होती है लेकिन कुछ प्लगइन्स आपको पेड प्लगइन्स आपको डालने पड़ेंगे, then वो और वो थोड़ा टेक्निकल भी जाना पड़ता है। लेकिन मुझे ये बताना है कि जीमेल में, रेडिफ मेल में, याहू में या कौन से भी फ्री मेल सर्विस जो हम एक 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 मेल भेजते हैं उसमें ये फैसिलिटी नहीं होती कि ईमेल किसने ओपन कर दिया। लेकिन ये Mailchimp या Elastic ईमेल ये ऐसी फैसिलिटी है या Bulk email marketing ऐसी फैसिलिटी है कि किसने किसने ईमेल ओपन किया है वो भी आपको समझ में आएगा। लेकिन पहले आपको यहाँ पे अलाउ करना होगा, ठीक है, और सेव कर दो। या एक्टिव ईमेल है या इनएक्टिव, यहाँ पे कुछ ग्रुप दिए आपको हर एक एक्टिव ही कर देना है और सेव कर दो। ये इनएक्टिव क्या होता है वो भी मैं पहले बता देता हूँ। बहुत बार क्या होता है, मैंने चार पांच कैंपेन भेज दिए और उसके बाद में मैं एनालिसिस कर लेता हूँ कि किस कितने लोगों ने ईमेल ओपन कर दिया। अभी ईमेल कितने लोगों ने ओपन कर दिया दिखने वाला है, क्योंकि यहाँ पे मैंने अलाउ कर दिया तो मुझे समझ में आ रहा है कि फिफ्टी लोगों ने ईमेल ओपन ही नहीं किया। फिर मैंने सेकंड कैंपेन भेज दिया, उस उसमें फिर थर्टी लोगों ने नहीं किया। फिर मैंने फोर्थ कैंपेन कर दिया, उसमें ट्वेंटी लोगों ने नहीं किया। अभी वो जो ट्वेंटी लोग हैं ना वो मैं निकाल ही देता हूँ लिस्ट में से, क्योंकि उन्होंने तीनों भी मेल ओपन नहीं किया। तो मुझे ये बताना है कि आपका मेल मार्केटिंग वेस्टेज मत कर दो फिर। तो इसका ये बेनिफिट है कि मेल कौन ओपन कर रहा है, कौन कोई कौन नहीं कर रहा है, ये भी आपको समझ में आ जाएगा। आपको अलाउ कर देना है और सेव कर देना है। मैंने सेव कर दिया, ये थ्री कॉन्टैक्ट्स अपलोड हो गए यहाँ पे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट टास्क हो गया आपका कि ईमेल अपलोड कर दिए। कहाँ से कर दिया हमने, कॉन्टैक्ट्स में गए थे, मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ। अपलोड कॉन्टैक्ट्स पे गए, नहीं तो यहाँ पे ऐसे भी जा सकते हो कॉन्टैक्ट्स में, यहाँ पे भी ऑप्शन है आपको, कॉन्टैक्ट में जाओ, मैनेज कॉन्टैक्ट में जाओ, अपलोड कॉन्टैक्ट में जाओ, अपलोड कर दो, ये एक्सेप्ट कर दो और अपलोड कर दो, ठीक है। मैं अभी बैक आता हूँ।
I hope आपको ये समझ में आया होगा कि अपलोड कॉन्टैक्ट कैसे करना है। अभी मुझे करना है टेम्पलेट बनाना है, सेकंड स्टेप टेम्पलेट। टेम्पलेट पे मैं जाता हूँ तो यहाँ पे गैलरी में जाओ, गैलरी में बहुत सारे टेम्पलेट दिखेंगे आपको, ठीक है। आपको कौन से टेम्पलेट, और भी यहाँ पे पेजेस है, हर एक पेज मैं तो नहीं दिखा सकता आपको। आपको जो चाहिए, आपका प्रोडक्ट या सर्विस क्या है उस हिसाब से आप टेम्पलेट ले लो, नहीं तो कौन से जो आपको पसंद है वो ले लो, कंप्लीट आप उसमें डिज़ाइन कर सकते हो। जैसे कि मुझे आ, कौन सी वाली अच्छी लग रही है, मुझे ये वाली डिज़ाइन अच्छी लग रही है, तो ये डिज़ाइन मैंने उस पर क्लिक कर दिया, एडिट पे क्लिक कर दिया मैंने, या आप डायरेक्टली उसके ऊपर क्लिक कर दो, एडिट में ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो ओपन हो रहा है। अभी ये ईमेल देख लो कितना अच्छी तरह से दिख रहा है, ये ईमेल ऐसे जाएगा, समझ में आ रहा है। देखो मैं कुछ मेरे जीमेल्स में ईमेल दिखाता हूँ, प्रमोशंस में जाता हूँ, प्रमोशंस में फॉर एग्जांपल कौन सा पिंटरेस्ट का हो गया, ग्रामरली का, ये ग्रामरली का एक ईमेल, कुछ ओल्ड वाला ईमेल है, आ गया है। देखो ईमेल कैसे अच्छी तरह से आ गया ना। Then W three layout, देखो ये complete H T M L template है, ठीक है। उसमें कुछ लिंक्स रहेंगे, जैसे कि इस पे ऊपर क्लिक कर दिया तो कहाँ पे तो क्लिक होगा, इसके ऊपर क्लिक कर दिया, I mean कहाँ पे तो वो वेबसाइट ओपन हो रही है, कौन सी तो वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो complete responsive and complete standard email है, जिसमें कि उन्होंने हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यहाँ पे इंटीग्रेट कर दिया है। मतलब उसके मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हो गए उनके, डब्ल्यू थ्री लेआउट ने मेल मुझे कर दिया तो ऑब्जेक्ट्स उनके मल्टीपल, मतलब उनको ये कंटेंट सेंड करना था, लेकिन उस कंटेंट के साथ उन्होंने ये भी सेंड कर दिया, ये भी सेंड कर दिया, और उन्होंने उनके सोशल मीडिया साइट्स भी सेंड कर दिया। तो उसमें क्या हो जाएगा, एटलीस्ट मैं मुझे इंस्टाग्राम उनको देखना है, इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकता हूँ, तो उनको वो भी ऑब्जेक्टिव एक क्लियर हो गया कि मतलब मल्टीपल थिंग्स वो कर रहे हैं H T M L email से। तो मुझे ये बताना है कि नॉर्मल प्लेन ईमेल से H T M L email जो H T M L template रहता है, रिस्पॉन्सिव ईमेल रहता है वो, या क्लिकेबल ईमेल होता है, वो अच्छे अच्छा रिस्पॉन्स उसका आता है, या वो स्टैंडर्ड हम कह सकते हैं उसे, ठीक है। तो ये ईमेल टेम्पलेट आ गया मुझे। अभी उसमें से ये इमेज है, नहीं तो ये लोगो है, ये लोगो मुझे चेंज करना है, कर सकते हैं, नहीं तो मुझे डिलीट ही कर देना है। हर एक ऑप्शन आ जाएगा आपको। ये चेंज करना है, यहाँ पे इमेज का ऑप्शन है, चेंज कर दो। इसकी साइज़ कम करनी है, कम कर दो साइज़, ठीक है, कम हो गई। ज़्यादा करना है, ज़्यादा कर दो साइज़। इसे बॉर्डर करनी है मुझे, कर दो, यहाँ पे बॉर्डर ऑप्शन है, ठीक है। बॉर्डर कलर कौन सा करना है, रेड कलर करना है मुझे। बॉर्डर कितना करना है, कैसा करना है, सॉलिड करना है, कितना करना है, two pixel, three pixel, four, five pixel, आ गया बॉर्डर इसे, ठीक है। जो कि अच्छा नहीं दिख रहा है, यहाँ पे मैं नन कर देता हूँ, ठीक है। जो दिया है वो स्टैंडर्ड एक्चुअली। Then ये इमेज है, ये इमेज मुझे सेम चीज़ है, ये इमेज चेंज करना है, ये इमेज में कुछ अपडेट्स करने हैं, सेम है, इमेज कम ज़्यादा साइज कर लो। यहाँ पे लिंक है, लिंक सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है इसमें। लिंक में क्या होता है, फॉर एग्जांपल इस इमेज पे किसने क्लिक कर दिया तो मेरी वेबसाइट ओपन होनी चाहिए। मैं अभी डायरेक्टली लिंक पे क्लिक कर देता हूँ, कौन सी वेबसाइट ओपन होनी चाहिए, इस ईमेल पे क्लिक कर दिया तो amar ajnalkar dot com, ये वेबसाइट ओपन होनी चाहिए। बस एक ईमेल मैंने डाल दी, I mean एक यू आर एल या एक वेबसाइट लिंक मैंने डाल दी, तो इस ईमेल पे कोई क्लिक करना है तो डायरेक्टली मेरे वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अभी यहाँ पे मुझे कुछ चेंज करना है, बस क्लिक कर दो, एडिट कर दो, ठीक है। सिलेक्ट कर दिया, कट कर दिया, यहाँ पे कुछ कंटेंट डाल रहा हूँ, welcome to welcome to A B C, ठीक है। ये उनका अच्छा कंटेंट निकाल देता हूँ और मेरा स्टैंडर्ड कंटेंट रख देता हूँ वहाँ पे, ठीक है। ये जो टेक्स्ट है वो आपके हिसाब से आप डाल दो कुछ भी। अभी मेरा ये टेक्स्ट कंप्लीट पता है क्या लिखना है क्या नहीं, तो मैं अच्छी तरह से लिख रहा हूँ यहाँ पे, आप भी ऐसे अच्छी तरह से लिख दो यहाँ पे, ठीक है। और बस कंफर्म कंफर्म पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे जाना चाहिए या कंफर्म को दूसरा कुछ नाम देना है, सब कुछ पॉसिबल है, ठीक है। गो टू पेज ऐसा मैंने कर दिया और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद एक मेरे वेबसाइट में एक पेज है, उस पेज पे जाएगा। मतलब कुछ भी कर सकते हो उसमें, सब कुछ यहाँ पे लिंक दे दो आप, ठीक है। अनसब्सक्राइब का ऑप्शन है, मतलब अनसब्सक्राइब पे क्लिक कर दिया तो उससे उसके बाद में मेल नहीं जाएगा। मतलब हर एक चीज़ इसमें उन्होंने करके दी है, तो आपको सिर्फ जो भी कुछ चेंज करना है वो चेंज कर दो। ये तो मेरा लेआउट हो गया। अभी मैं बैक आता हूँ, वो ऑटो सेव हो जाता है, आपको यहाँ पे सेव ऑप्शन ढूंढने की जरूरत नहीं, जो कि मैं पहले ढूंढता था, जो आपको ढूंढने की जरूरत नहीं। आपको और भी ज़्यादा कुछ ऑप्शन चाहिए तो यहाँ पे सब ऑप्शन, ये बटन चाहिए ड्रैग कर दो, ले लो, कहाँ पे चाहिए बटन रख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। जस्ट सेकंड, बटन का ऑप्शन ले लिया, ठीक है। आ गया यहाँ पे अवेसम बटन, बस एडिट कर दो, आ, क्या क्लिक होना चाहिए क्या नहीं। अनसब्सक्राइब बटन लाइन चाहिए, यहाँ पे लाइन चाहिए मुझे, ले लो लाइन। हर एक ऑप्शन है, मतलब जो आप नहीं सोचते वो भी हर एक ऑप्शन उन्होंने करके दिया है। बस ले लो, यहाँ पे ड्रैग ड्रॉप कर दो, इजीली टेम्पलेट डिज़ाइन हो जाएगा। अभी पहली स्टेप हमने की थी कॉन्टैक्ट अपलोड किया, सेकंड स्टेप की ये टेम्पलेट वाली, अभी थर्ड स्टेप करना है डायरेक्टली सेंड करने की, ठीक है। तो कैंपेन पे मैं जाता हूँ, आपको यहाँ पे कुछ भी समझ में नहीं आता तो डायरेक्टली स्टार्ट पे जाना है हमें, ठीक है। स्टार्ट में ये स्टेप रहती है, तो ये स्टेप हमने कर दी, ये स्टेप कर दी, सेंड कैंपेन। ये कैंपेन में भी यही ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से क्लिक करोगे तो वही ऑप्शन आ जाएगा। तो कैंपेन में हम गए, यहाँ पे क्रिएट कैंपेन करेंगे। जैसे मैं क्रिएट कैंपेन करता हूँ, मुझे यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन से कॉन्टैक्ट्स को आपको ईमेल करना है। ऑल कॉन्टैक्ट्स मतलब जितने भी ईमेल आईडी अपलोड किए उनको कॉन्टैक्ट कर, उनको ईमेल करना है, नहीं करना। उसमें ऑलरेडी भी कुछ ईमेल थे मेरे, जो लास्ट में मैंने ईमेल सेंड अपलोड किए थे उनको सिर्फ सेंड करना है। मतलब आ, उसको नाम क्या दिया था वो भी ध्यान में रहना चाहिए। उसको नाम नहीं पता है तो इसके ऊपर क्लिक कर दो। एक टू थाउजेंड शॉपिंग करके नाम दिया था, एक ऑफिस कॉन्टैक्ट करके पहले से ही फाइल है, तो टू थाउजेंड शॉपिंग पे मैंने क्लिक कर दिया। तो जितने भी email I D two thousand shopping list में अवेलेबल है उनको ईमेल जाएगा। काउंट पे क्लिक करोगे तो काउंट भी आ जाएगा। काउंट पे क्लिक करता हूँ, थ्री कॉन्टैक्ट्स, ठीक है, आप समझ लो थ्री मिलियन कॉन्टैक्ट्स है, ठीक है, लेकिन वो है थ्री कॉन्टैक्ट्स। यहाँ पे ऑप्शन है template, email designer, raw H T M L. Raw H T M L के लिए आपको एच टी एम एल का नॉलेज की जरूरत है, तो ये ऑप्शन हमारे लिए है ही नहीं, ठीक है, मजाक के लिए उन्होंने डाला होगा। ईमेल डिज़ाइनर नहीं करके बैठना, हम टेम्पलेट पे काम करते हैं। वैसे टेम्पलेट पे क्लिक कर दिया मैंने, और यहाँ पे दो टेम्पलेट्स है जो कि एक मैंने पहले से बनाया था और ये अभी हमने बनाया था। आपको और नया चाहिए, यहाँ पे आके आपका माइंड चेंज होगा, नहीं ये नहीं पसंद मुझे दूसरा चाहिए, फिर जाओ गैलरी पे, फिर वही काम कर दो अपडेट वाला। मैं वो नहीं करूँगा, माई टेम्पलेट है, सिलेक्ट कर दूंगा। अभी आपको एडिट करना है, इसमें और एडिट करना है, एडिट कर दो यहाँ पे सिलेक्ट एंड एडिट। मैं सिर्फ सिलेक्ट कर देता हूँ, सिलेक्ट कर दिया मैंने। यहाँ पे चेंज कर दो सब्जेक्ट, ईमेल में सब्जेक्ट क्या जाना चाहिए, सब्जेक्ट में नाम क्या दिखना चाहिए, कौन से ईमेल आईडी से जाना चाहिए। यहाँ पे सेंड टेस्ट है, टेस्ट ईमेल सेंड कर दो, आपको ईमेल आ जाएगा। वो ईमेल कैसे दिखता है आपको समझ में आ जाएगा, वो अच्छा दिखता है, ठीक से दिख रहा है, प्रॉपर वर्क हो रहा है, तो सेंड कर दो। डायरेक्ट ऑप्शन है नीचे, क्या है ऑप्शन देख लो, सेंड कैंपेन, इसमें setting and tracking and legal, इसमें कुछ मत करो, ज़्यादा उसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत है नहीं। और आपके पास बहुत सारा टाइम है तो देख लो, ये मुझे भी बता देना क्या है वो, ठीक है। जैसे कि इसमें लीगल में आपके पूरे डिटेल्स वगैरह डालने हैं, जो कि डालने की ज़रूरत है नहीं, वहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। बाद में ऐसा नहीं होना चाहिए कि सब कुछ बता दिया, एक ऑप्शन नहीं बताया लीगल, ठीक है। कुछ नहीं, यहाँ पे मेरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन बता देना है, phone number, address, zip code वगैरह, जो कि फिलअप करने की जरूरत कंपलसरी है नहीं। सेटिंग एंड ट्रैकिंग है, जो कि ट्रैकिंग मैंने ऑलरेडी अलाउ कर दिया है, मतलब कौन कौन ईमेल ओपन कर रहा है, तो उसमें और क्या चेंजेस करने, मुझे कुछ चेंजेस वगैरह नहीं करने, तो डायरेक्टली सेंड कैंपेन पे क्लिक कर दो और ईमेल सेंड हो जाएगी। बस इतना ही आपको करना है, बाकी कुछ नहीं। EmailMarketing खत्म हो गया है। ये free email marketing था यूजिंग इलास्टिक ईमेल। मैंने दो तीन वेबसाइट बताए थे, इलास्टिक ईमेल ऊपर भी मैंने लिखा है, बाद में यहाँ पे भी दिख रहा हूँ, डबल लिख रहा हूँ मैं। इलास्टिक ईमेल डॉट कॉम करके वेबसाइट है, और ये अभी मैंने सिखाया आपको। और Mailchimp डॉट कॉम करके आपको चेक करना है। Mailchimp ईजी है, उससे भी ईजी है, इलास्टिक ईमेल से भी ईजी है, लेकिन आप खुद एक बार चेक कर लो। Mailchimp कर गूगल पे भी डाल सर्च कर सकते हो, वेबसाइट आ जाएगी, साइन अप कर दो, लॉगिन कर दो, हो जाएगा। लेकिन इलास्टिक ईमेल से मैंने बताया कि two fifty emails per day free में जाते हैं एक अकाउंट से। Mailchimp में twelve thousand email per month, लेकिन Mailchimp में कंडीशन है ये ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल उनको ही जाएंगे उसमें से टू थाउजेंड लोगों को ही जाएंगे। मतलब क्या, टू थाउजेंड लोगों को आप पांच बार सेंड कर सकते हो, मतलब टू थाउजेंड ईमेल को ही जाता है। एक्चुअली वो कंडीशन अलग डाली है उन्होंने, मैं सिर्फ बता देता हूँ। आप ऐसा बोले के बाद में कि अरे मैंने बता दिया कि ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल जा रहे हैं, उन्होंने वैसा कर दिया एक्चुअली कि ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल जा रहे हैं, लेकिन वो ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल्स जाते हैं, ट्वेल्व थाउजेंड लोगों को नहीं जाता। टू थाउजेंड लोगों को ईमेल जाता है, टू थाउजेंड ईमेल्स को ईमेल जाता है, लेकिन ये टू थाउजेंड लोगों का फॉलोअप के लिए ज़्यादा आपको बेनिफिट है। मतलब टू थाउजेंड आपके पास सब्सक्राइबर है, उतने तो सब्सक्राइबर नहीं रहता हमारे पास, बेसिकली इनिशियली नहीं रहता, ऐसा नहीं मैं बोल सकता, लेकिन इनिशियली नहीं होते। तो टू थाउजेंड ईमेल से आपके पास, तो उनको आपको मंथ में तीन बार आपको फॉलोअप लेना है, तो ले सकते हो। सिक्स थाउजेंड मेल आपके जाएंगे, आराम से जा सकते हैं। लेकिन मैक्सिमम टू थाउजेंड सब्सक्राइबर, उससे मैं सब्सक्राइबर बोल देता हूँ, टू थाउजेंड सब्सक्राइबर को ट्वेल्व थाउजेंड ईमेल आप सेंड कर सकते हो, ठीक है। तो बस इतने, मतलब टोटल ट्वेल्व थाउजेंड ना। तो बस EmailMarketing मैंने यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ। आपको फ्री में कुछ चाहिए तो बहुत सारे वेबसाइट्स है, मैंने अभी दो बताया आपको, इलास्टिक ईमेल और Mailchimp, जो कि मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ। आप मुझे वैसे और पांच साइट निकालो और मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि ऐसे और भी कौन से फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ करने के लिए साइट से। आपको पेड सर्विसेज लेनी है तो इलास्टिक ईमेल की या Mailchimp की पेड सर्विस भी आप ले सकते हो। उनके वहाँ पे प्राइसिंग में पैकेजेस है, जो कि पैकेजेस बहुत कम है। जैसे कि एक पैकेज उनका टेन डॉलर का, मतलब around seven hundred eight hundred with tax, वो सब इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे वगैरह चार्जेस जाएंगे एट हंड्रेड तक। तो एट हंड्रेड में आपको वहाँ पे कंडीशन से टेन थाउजेंड लोगों को अनलिमिटेड मेल कर सकते हैं। मतलब क्या, टेन थाउजेंड लोगों को आप कितनी भी कितनी भी बार मेल कर सकते हो। तो वो एक चीज़ है। मतलब पैकेजेस उनके बहुत ही ईजी, बहुत ही अफोर्डेबल पैकेजेस रहते हैं। लेकिन आप पहले फ्री में सीख लो ईमेल आईडी, ईमेल कैसे सेंड करने, आपको सही लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है, then only आप वो EmailMarketing पेड के लिए आप जाओ, ठीक है। आ, बाद में एक नेक्स्ट वीक में मैं आपको पेड मार्केटिंग का भी, इसमें ईमेल पेड मार्केटिंग का भी मैं आपको एक टॉपिक लेके आऊँगा, लेकिन वो थोड़ा सा टेक्निकल होगा टॉपिक, जो कि आपको आ, मुझे लगता है ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन ये आप अच्छी तरह से एक बार सीख लो। आपको कुछ प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है, कैसे आ रहा है। और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो और शेयर कर दो। Thank you so much.